Wavy और Curly hair के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है? ना वो शैम्पू है, ना ही वो एक डीप कंडीशनिंग मास्क है, ना वो हेयर सीरम है, ना ही वो सैलून ट्रीटमेंट है, वो है एक curl cream. और इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि curl cream कैसे leave in conditioner, moisture milk, moisture mask, इन सबसे कैसे अलग है। क्या बच्चे यूज़ कर सकते हैं, क्या हमको जेल यूज़ करना ज़रूरी है इसके साथ, और curl cream को यूज़ करने का सही तरीका क्या है, और कैसे आप अपने बालों के लिए सही product चूज़ कर सकते हैं। क्योंकि मार्केट में तो अब बहुत सारे ऑप्शंस हैं, बट आपको कौन सा लेना है वो मैं बताऊंगी, मगर इसके लिए आपको वीडियो पूरा एंड तक देखना पड़ेगा। नमस्ते, स्वागत है मेरे चैनल पे। मेरा नाम दीपिका है, मैं हेयर और स्किन केयर, बॉडी केयर की वीडियोस बनाती हूँ। सबसे पहले तो मैं एक बहुत अच्छी न्यूज़ शेयर करना चाहूँगी कि मेरे फिफ्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर्स हो गए हैं। ये बहुत लोगों के लिए बहुत ही छोटी बात होगी, बट मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। ये चैनल मैंने कई साल पहले शुरू किया था और मैं सच बताऊं तो जिस तरह की वीडियोस मैं बनाती हूँ, ये वीडियोस शूट करना, उनको एडिट करना, उनके बारे में सोचना काफ़ी मुश्किल होता है, एटलीस्ट मेरे लिए तो है। और अगर आप लोग नहीं होते, आप लोग मुझे मोटिवेट नहीं करते, आप लोग मुझसे नहीं जुड़ते, तो मैं आज यहाँ नहीं होती। यूँ तो मैंने लास्ट कुछ मंथ्स में बहुत सारी वीडियोस नहीं बनाई, जितना रेगुलर मुझे होना चाहिए था मैं नहीं हुई उतनी रेगुलर, क्योंकि मैंने रिसेंटली घर शिफ्ट किया था, मेरे पास सेटअप भी नहीं था, मुझे काफ़ी टाइम लग गया रेगुलर रूटीन में आने में। बट आप फिर भी मेरे साथ बने रहे, उसके लिए दिल से शुक्रिया। आप नहीं होते तो फिफ्टी थाउजेंड भी नहीं होते। आपका और वक्त लिए बिना वापस टॉपिक पे आते हैं। curl cream होता क्या है, what is curl cream? तो जैसा कि नाम बता रहा है, curl cream एक क्रीम होती है। क्रीम से हमें क्या समझ आता है, कुछ थिक सा, मॉइस्चराइजिंग वाइट सा कुछ product है। और क्रीम क्या करता है, मॉइस्चराइज करता है। जैसे हम फेस धोने के बाद फेस पे क्रीम लगाते हैं, बॉडी धोने के बाद, नहाने के बाद बॉडी क्रीम लगाते हैं। क्यों लगाते हैं? स्किन को मॉइस्चराइज करने के लिए। सेम काम curl cream का होता है। It's a hair cream, ये एक हेयर क्रीम है जो बालों को मॉइस्चराइज करती है। शैम्पू कंडीशनर के बाद हम इसको लगाते हैं ताकि हमारे बाल मॉइस्चराइज रहें। तो अभी आप सोच रहे होंगे कि फिर leave in conditioner और curl cream में क्या फ़र्क है। देखो, leave in conditioner, leave in cream, hair butter, hair milk, curl cream activator, hair balm, ये सब मिला जुला के सब भाई बहन है। सबका काम, प्राइमरी फंक्शन इनका हेयर को मॉइस्चराइज करना ही है। और ये बहुत ही कंफ्यूजिंग है, ऐसा लगता है कि यार सारी चीज़ें खरीदनी पड़ेंगी, कर्ल मैनेज करना इतना ज़्यादा एक्सपेंसिव और इतनी ज़्यादा चीज़ें लगानी पड़ती हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है, आपको इन कैटेगरीज में से सिर्फ एक चीज़ लेनी है जो बाल को मॉइस्चराइज करे। तो फिर इन सब के इतने अलग अलग नाम क्यों होते हैं, कैसे डिसाइड होता है कि किसका नाम curl cream रखें, किसका नाम leave in conditioner रखें? देखो, ऐसा कोई फिक्स डेफिनेशन नहीं है। जनरल uh, टर्म्स में curl cream में मॉइस्चर के साथ हल्का सा होल्ड भी होता है और leave in conditioner में सिर्फ मॉइस्चराइजिंग होता है।
बट ज़रूरी नहीं है कि यही ऐसा ही हो। जब ब्रांड सिमिलर टाइप के प्रोडक्ट लॉन्च करता है बट उसमें कुछ ना कुछ फ़र्क होता है, हो सकता है कि एक प्रोडक्ट ज़्यादा मॉइस्चराइजिंग हो, दूसरा प्रोडक्ट कम मॉइस्चराइजिंग हो, तो वो हो तो अलग अलग प्रोडक्ट गए ना, बट उनको नाम कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे? इस तरीके से एक का नाम leave in conditioner रख दिया, एक का नाम मॉइस्चर मिल्क रख दिया, एक का नाम curl cream रख दिया। इससे ब्रांड हर तरह के बालों को केटर कर सकता है। आपने नोटिस किया होगा कि जितने भी पॉपुलर कर्ल ब्रांड्स हैं, कोई नया कर्ल ब्रांड आता है तो उनके पास एक leave in conditioner या curl cream product लाइनअप में होता ही होता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि इसके बेनिफिट्स ही इतने ज़्यादा हैं। एक प्रोडक्ट है जिसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, तो उन बेनिफिट्स के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहला और सबसे amazing benefit, curl cream, leave in conditioner, ये जो हेयर मॉइस्चराइजर्स होते हैं ये बालों को बहुत सॉफ्ट रखते हैं। एक दिन के लिए नहीं, तीन चार दिन के लिए तो रखते ही रखते हैं। मुझे नहीं पता अभी मेरे बाल कैसे लग रहे हैं, बट टच करूँ अगर तो मेरे बाल बहुत सॉफ्ट लग रहे हैं मुझे। और अगर मैं curl cream नहीं यूज़ करूँगी तो मेरे बाल एकदम रफ़ एकदम रफ़ फील होंगे, टैंगल्स पड़ जाएंगे इसमें और एकदम चेंज आ जाता है। सॉफ्टनेस के साथ दूसरी चीज़ शाइन आती है बालों में। जैसे मॉइस्चराइज़र लगाने के बाद फेस पे एक हेल्दी ग्लो आता है, वैसा ही ग्लो बालों पे भी आता है curl cream, leave in conditioner, कोई मॉइस्चराइज़र लगाने से। तीसरा बहुत ही अच्छा बेनिफिट है टैंगल्स। जब आप curl cream यूज़ करेंगे तो आप नोटिस करेंगे कि आपके बालों में ना कम टैंगल्स पड़ रहे हैं वर्सेस जब आप curl cream नहीं यूज़ करेंगे, इससे बहुत फ़र्क पड़ता है। चौथा, आपके Wavy और Curly hair ज़्यादा डिफाइंड लगते हैं, ज़्यादा अच्छे लगते हैं। देखिए ये एक क्लम्प है, ये एक क्लम्प है, ये जो कर्ल डेफिनेशन दिख रहा है इसमें curl cream का बहुत बड़ा हाथ है। फिफ्थ और सबसे अंडररेटेड बेनिफिट है curl cream अगर आप हमेशा यूज़ करेंगे तो आपके स्प्लिट एंड्स नहीं होंगे। आपने सही सुना, ये एक बहुत इफेक्टिव मेथड है। अगर आप शैम्पू कंडीशनर करने के बाद एक curl cream या leave in conditioner कुछ भी लगा लेते हैं तो आपके एंड्स इतने मॉइस्चराइज रहेंगे कि स्प्लिट एंड्स होंगे ही नहीं। तो दो हज़ार सोलह के बाद से मेरे बालों में स्प्लिट एंड्स नहीं आए हैं और उससे पहले मेरे बालों में स्प्लिट एंड्स ही स्प्लिट एंड्स हुआ करते थे। बहुत ही अच्छा तरीका है स्प्लिट एंड्स अवॉइड करने का। और सिक्स बेनिफिट है ड्राइनेस। ड्राइनेस को इतने अच्छे से कंट्रोल करता है, आपके क्यूटिकल्स को स्मूथ करके सब कुछ सील कर देता है ताकि बालों में एक्सेसिव डिहाइड्रेशन ना हो, बाल स्मूथ फील हो और बाल मॉइस्चराइज भी रहें। तो curl cream, leave in conditioner कोई एक चीज़ यूज़ कीजिए, मगर ज़रूर यूज़ कीजिए, बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। अब आगे बढ़ने से पहले मैं बता देती हूँ कि इनको यूज़ कैसे किया जाता है, क्या सही तरीका है। मैंने ना यूट्यूब पे, सोशल मीडिया पे बहुत सारी वीडियोज़ देखी हैं जिसमें लोग रिव्यू कर रहे होते हैं उन प्रोडक्ट्स को गलत तरीके से यूज़ करके और फिर बोलते हैं हो इसने तो मेरे बाल और ज़्यादा क्रंची और Frizzy कर दिए, ये तो किसी काम का नहीं है। अरे भाई, प्रोडक्ट को सही से यूज़ करोगे तभी तो उसके बेनिफिट्स मिलेंगे, तभी तो पता चलेगा वो कैसे अच्छा काम कर रहा है। तो आपको सबसे पहले शैम्पू करना है, बाल और स्कैल्प को अच्छे से क्लीन कर लीजिए। उसके बाद बालों पे कंडीशनर लगाइए जिससे बाल सॉफ्ट होंगे और आपके टैंगल्स भी सारे हटा लीजिए कंडीशनर की हेल्प से, फिर उसको रिंस कर दीजिए। अब हल्का सा पानी बालों से निचोड़ लीजिए, बहुत हल्का सा, थोड़ा बहुत पानी, ड्रिपिंग वेट होने चाहिए बाल।
फिर थोड़ा सा curl cream लीजिए और उसे अच्छे से बालों में स्प्रेड कीजिए। कम से कम वन मिनट स्पेंड कीजिए उसे बालों में अच्छे से स्प्रेड करने में। मैंने देखा है लोग कई बार सिर्फ स्क्रंच करने लगते हैं नीचे नीचे, उससे सिर्फ एंड्स कोट होंगे आपके और फिर वो क्रंची से अजीब से हो जाएंगे, ऊपर के बाल आपके फ्रीजी रह जाएंगे, तो कोई कुछ फ़ायदा नहीं है। पूरा टॉप टू बॉटम अच्छे से गीले बालों में इस तरीके से उसको डिस्ट्रीब्यूट कीजिए। फिर दूसरी तरफ भी यही काम कीजिए। और बहुत ज़्यादा या बहुत कम प्रोडक्ट नहीं लेना है, दो चार बार आप यूज़ करेंगे एक प्रोडक्ट को, आपको पता चल जाएगा कि कितना क्वांटिटी आपके बालों पे सही से काम कर रहा है। अच्छे से curl cream लगाने के बाद अपना रूटीन आप यहीं पे एंड कर सकते हो अगर आपके पास टाइम नहीं है या फिर अगर आपका गोल सिर्फ है हेल्दी और मॉइस्चराइज्ड बाल। बट अगर आपको और अच्छा कर्ल डेफिनेशन चाहिए, आप चाहते हो कि आपके नेचुरली Wavy हेयर और ज़्यादा डिफाइंड लगें और ज़्यादा ब्यूटीफुल लगें, तो उसके लिए दो स्टेप्स आप और कर सकते हो। पहले तो आप क्लम्प्स बनाइए, आप हाथों से भी कर सकते हैं या फिर ब्रश की मदद से कर सकते हैं, और आप जेल लगा सकते हैं। इसके लिए मैंने एक पूरी वीडियो डाली हुई है जिसमें मैंने डिफरेंट स्टाइलिंग मेथड्स बताए हुए हैं, आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा। बट ये करना बहुत ज़रूरी नहीं है, आप curl cream पे भी अपना रूटीन एंड कर सकते हैं। बट अगर आपके फ्रिजी, Wavy, Curly hair हैं तो बेयर मिनिमम है एक curl cream या leave in conditioner use करना। अगर आप ये भी नहीं कर रहे हैं तो आपके बाल बहुत उलझे हुए, डल, ड्राई और बहुत ही रफ रहेंगे। आपको खुद से लगेगा कि यार मैं क्या करूं अपने बालों के साथ। तो आपको मैंने बता दिया है कि क्या करना है, सिर्फ एक चीज़। अब मैं फटाफट से वो क्वेश्चंस कवर कर लेती हूँ जो मुझे अक्सर पूछे जाते हैं leave in conditioner, curl creams के बारे में। सबसे पहले, क्या हम इसे स्कैल्प पे लगा सकते हैं? नहीं, इसका कुछ काम नहीं है स्कैल्प पे, स्कैल्प पे मत लगाइए, बट आप स्कैल्प के अराउंड जो बाल हैं उन पे लगा सकते हैं। और अक्सर मुझे लोग ये भी पूछते हैं कि मेरे बच्चे के बाल Wavy हैं, Curly हैं, फ्रिजी हैं, तो क्या हम curl cream अपने बच्चों के बालों पे भी लगा सकते हैं? मेरा एडवाइस ये रहेगा कि तीन चार साल के बाद तो आप बच्चों के बालों पर आराम से लगा सकते हैं। उससे पहले बच्चों के सर पर बाल ज़्यादा होते नहीं हैं, तो curl cream, leave in conditioners, इनकी जगह आप two three drops of oil भी लगा सकते हैं, उससे भी काम चल जाएगा। Can men use these products? Of course, आपको ऐसा नहीं है कि आपको अलग से कोई मेन क्रीम ही खरीदनी है। जो प्रोडक्ट्स कर्ल के लिए बने हैं, Wavy हेयर के लिए, Curly हेयर के लिए बने हैं, वो यूज़ कर सकते हैं। और बहुत लोग curl creams, leave in conditioner, curly hair stylers इसलिए नहीं यूज़ करते, उनको लगता है कि हार्मफुल है, ग्रे हेयर होगा, हमें ग्रे हेयर एकदम से नोटिस करने लग गए हम, तो हमारे हेयर फॉल ज़्यादा हो रहा है। देखो ऐसा है, grey hair, excessive hair fall, ये दोनों चीज़ें बहुत ही इंटरनल है। जैसे ही आपके बॉडी में कोई डेफिशिएंसी होगी, आपके लाइफस्टाइल में एक्सट्रीम चेंज आएगा, स्ट्रेस लेवल्स में एक्सट्रीम चेंज आएगा, हार्मोनल चेंजेस होंगे, तो आपके ग्रे हेयर भी बढ़ सकते हैं और आपके हेयर फॉल भी बढ़ सकता है। इसका curl cream से, जेल से, स्टाइलर से कुछ लेना देना नहीं है। बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन रहता है कि क्या हमको जेल भी यूज़ करना पड़ेगा इसके बाद या curl cream से काम हो जाएगा। सी, मेरा सजेशन ये रहेगा आपको कि अगर आपका टारगेट है सिर्फ मॉइस्चराइज्ड बाल, आपके वेव्स और कर्ल्स थोड़े से डिफाइंड लगे, ज़्यादा आपको फ़र्क नहीं पड़ता, तो आप जेल स्किप कर सकते हो, it's completely fine. But if you want कि आपके कर्ल कंट्रोल ज़्यादा रहे, फ्रिज कंट्रोल ज़्यादा रहे, ज़्यादा अच्छे लगे आपके बाल, तो curl cream के बाद एक जेल आप इंक्लूड कर सकते हैं। मैं पर्सनली हर बार इंक्लूड करती हूँ। और अब आप सबका फेवरेट क्वेश्चन, दीपिका इतने सारे ऑप्शंस हैं, इनमें से कौन सा सेलेक्ट करें, कैसे पता चलेगा कि कौन सा मेरे बालों पे सूट करेगा? देखो, मेरा आपको बहुत ही जेन्युइन एडवाइस रहेगा, दो चीज़ें करिए। आप अपने बजट के हिसाब से प्रोडक्ट सेलेक्ट कीजिए, क्योंकि रेगुलर यूज़ होने वाली चीज़ है तो बजट में रहना ज़रूरी है, ठीक है। दूसरी चीज़, आप अपने बालों को आइडेंटिफाई कीजिए, क्या आपका एक सिंगल स्ट्रैंड बहुत ही पतला है जिसको हम फाइन कहते हैं, या फिर वो मोटा है? क्योंकि मोटे बालों पे ज़्यादा रिच प्रोडक्ट्स, ज़्यादा मॉइस्चराइजिंग प्रोडक्ट्स यूज़ होते हैं, ज़्यादा उनको ज़रूरत पड़ती है इन तरह की चीज़ों की। और जो फाइन हेयर होता है ना ही उसको ज़्यादा मॉइस्चराइजिंग प्रोडक्ट्स की ज़रूरत होती है, ना ज़्यादा कंडीशनिंग प्रोडक्ट्स की, और वो ज़्यादा जल्दी वे डाउन भी हो जाता है। तो जितने भी मैंने आपको अभी ये प्रोडक्ट्स दिखाए, इसमें हर तरीके के प्रोडक्ट्स आपको मिल जाएंगे और आपको कौन सा लेना है ये मैं आपको बताऊंगी पार्ट टू में, जिसमें कि ये सारे प्रोडक्ट्स, सारे leave in conditioner, curl cream जो भी आपको इंडिया में इजीली अवेलेबल है, मैं सबको रिव्यू करूंगी। तो इसके लिए आप चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोस आप ना मिस करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में जो कि बहुत जल्दी आने वाली है। सारे प्रोडक्ट्स रिव्यू होंगे, आपको बताऊंगी आपको कौन सा लेना है। तब तक बाय बाय।